मैं आपको आज दिखाने वाला हूं best lumpsum plan और वह कैसे बनता है, कितना कहाँ होगा, किस mutual fund से बनेगा, मैं डिटेल इन्फॉर्मेशन आपके साथ रखने वाला हूं। तो चलिए बिना देरी किए हुए मैं आज इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों आज का जो मेरा best lumpsum plan होने वाला है वह है HDFC mid cap opportunities fund, यानी यह HDFC के तरफ से आने वाला मिड कैप कैटेगरी का, न लार्ज है न स्मॉल है, मिड कैप है, तो बेहतर है, यहाँ न टेंशन है और न रिस्क है। तो HDFC mid cap opportunities fund, इस mutual fund में यदि लमसम कर दे तो बेहतर रिटर्न मिल पाएगा। तो चलिए इसको किसी भी mutual fund में यदि आप लमसम करने जा रहे हैं तो उसके दो पॉइंट को देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहला पॉइंट उसका होल्डिंग, यानी आप तो पैसा उसमें धर दिए, बिक दिए, लेकिन वह पैसा कहाँ जा रहा है इस चीज़ को देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए इसका होल्डिंग इक्विटी सेक्टर का है और डिफरेंट डिफरेंट यानी हर सेक्टर में पैसा लगाया गया है और अभी तक बहत्तर कंपनियों में इस mutual fund के पैसे को इन्वेस्ट किया गया है। तो डिफरेंट डिफरेंट होने का मतलब हुआ कि हर सेक्टर में इसके पैसे लगाए गए हैं। तो मान लीजिए कि एक आध दो सेक्टर कभी डाउन में भी जाते हैं तो बाकी तो ग्रोथ करेंगे, तो ओवरऑल इसका रिटर्निंग आराम से निकल कर आ जाएगा। तो डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर में जिसका mutual fund का पैसा होल्डिंग हो उसमें ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। और दूसरा पॉइंट देखना पड़ता है ऑल टाइम रिटर्निंग। आप एक साल के रिटर्निंग, तीन साल के रिटर्निंग और पाँच साल के रिटर्निंग देखकर कभी भी लमसम नहीं कीजिएगा। लमसम करना हो तो ऑल टाइम रिटर्निंग, यानी mutual fund जब से लॉन्च हुआ और अभी तक उसका कितना रिटर्निंग है इसको देख लीजिएगा। तो जो ऑल टाइम रिटर्निंग होता है उसके आसपास ही हमेशा रहेगा, उससे नीचे आने वाला वह नहीं है। तो इसका HDFC mid cap opportunities fund का ऑल टाइम रिटर्निंग बाईस पॉइंट चौरासी परसेंट है, तो बाईस पॉइंट चौरासी परसेंट के आसपास ही हमेशा रहेगा। तो मान लेते हैं कि इस mutual fund में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं एक लाख रुपया, एक लाख, और यह फंड रिटर्निंग मात्र यदि बीस परसेंट का ही दे देती है, बाईस पॉइंट चौरासी परसेंट है, मैं उससे भी कम करके ले लिया हूँ बीस परसेंट, तो एक लाख रुपया आप भी लगा करके और दस साल के लिए यदि आप इस mutual fund को भूल जाते हैं तो दस साल बाद यह पैसा आपका हो जाएगा बीस परसेंट के हिसाब से छः लाख उन्नीस थाउजेंड, यानी छः लाख उन्नीस हज़ार रुपया बन जाएगा दस सालों में। आपका एक लाख दस साल में छः लाख बन जाएगा। वही आप यदि उस पैसा को फिक्स करने जा रहे हैं तो दस साल में एक लाख का दो लाख बनेगा। तो देख लीजिए कि कितना फर्क है mutual fund में और बैंक के एफडी में। वहीं दस साल के बाद दस साल यदि और रुक गए यानी लमसम करने के बाद यदि 20 साल रुक गए तो आपका वही पैसा अड़तीस लाख तैंतीस हज़ार हो जाएगा। अब कमाल देखिए, 10 साल में 6 लाख, लेकिन अगला 10 साल में अड़तीस लाख हो गया। तो इसका कंपाउंडिंग का ये पावर होता है, यानी रिटर्न पे भी रिटर्न आपको मिलता जाता है। और वही 30 साल यदि आप 1 लाख लगा कर भूल गए तो 30 साल के बाद दो करोड़ सैंतीस लाख सैंतीस हजार रुपया इस Mutual Fund से आप बना पाएंगे। तो आपने देखा कि HDFC mid cap opportunity fund में यदि आप लमसम कर देते हैं और 30 साल भूल जाते हैं तो आप दो करोड़ सैंतीस लाख सैंतीस हजार रुपया बना पाएंगे। तो ओवरऑल यह काफ़ी बेहतरीन best lumpsum plan के लिए फंड है। तो दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं और हमें अपना बनाना चाहते हैं, सपोर्ट करना चाहते हैं, तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाला हर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो इसी तरह के टॉपिक मैं आपके लिए लाता रहूं। मिलेंगे अगले टॉपिक पर, तब तक के लिए जय हिंद।